एक छोटी सी कहानी, एक छोटे से गाउं में एक छोटा सा रणगा रहता था जिसका नाम रमेश था रमेश का सपना था कि वहें एक दिन बड़ा आदम बनेगा लेकिन उसके पास ना कोई धान था और ना ही कोई बड़े रिस्तिदार रमेश ने सोचा क्या करूँ, कैसे करूँ, वहें अपने गाउं के एक बड़े वियपारी सिप्ट मिला और उन से सलहा ली वियपारी ने रमेश को कुछ साल के लिए अपने विवसाएं में काम करने का मौपा दिया रमेश ने मेहनत करना सुरूँ किया और उसने सीखा कि सफलता पाने के लिए मेहनत और आत्मविश्वास की आवसकता होती है वह दिम्डात मेहनत करता रहा और अपने काम में माहिर हुआ कुछ सालों बाद रमेश अपना विवसाएं सुरू करने के लिए खुद का पैसा इखटा कर चुपा था उसका सपना पूरा हो गया और वह एक बड़ा आदमी बढ़ गया कहानी की सीख इस कहानी से हमें यह सीखने को मिलता है कि सफलता पाने के लिए आत्म विस्वास मेहनत और संघर्स की आवसकता होती है हालाद चाहें जैसे भी हो यदि हमारा संकल्प और मेहनत मजबूत हो तो हम किसी भी लक्से को पूरा कर सकते हैं वीडियो आपको कैसी लगी हमें कमेंट के माधिम से जरूर बताए धन्यवाद